Hello friends, this is S P Singh and welcome to Smarter EveryDay. Today we are going to discuss a very important topic, आदर्शवाद, यथार्थवाद, प्रयोजनवाद, प्रकृतिवाद। चार वाद होते हैं हमारे। मैंने चारों वाद की क्लासेस ली हुई हैं, चारों चारों वाद मैंने अलग अलग पढ़ाए हुए हैं, लेकिन आज की क्लास में हम सभी वाद एक ही क्लास में पढ़ने वाले हैं। सबसे पहले आदर्शवाद पढ़ेंगे। आदर्शवाद के बाद नेक्स्ट आएगा हमारा, आदर्शवाद के बाद हम पढ़ने वाले हैं प्रकृतिवाद, नेचुरलिज्म पढ़ेंगे। ठीक है, नेचुरलिज्म को पढ़ेंगे, प्रकृतिवाद का अर्थ जानेंगे, परिभाषाएं जानेंगे, विशेषताएं जानेंगे और फिर इसके सिद्धांत जानेंगे। ठीक है, तो इस प्रकार से प्रकृतिवाद को कम्पलीट करते हुए आगे बढ़ेंगे और उसके बाद हमारा प्रयोजनवाद आ जाएगा। ठीक है, प्रैग्मेटिज्म को पढ़ेंगे, इसका अर्थ, परिभाषा सब कुछ पढ़ते हुए आगे बढ़ जाएंगे और आगे बढ़ करके हमें नेक्स्ट टॉपिक मिलेगा यथार्थवाद। यथार्थवाद पढ़ेंगे। ठीक है, यथार्थवाद का अर्थ जानेंगे अलग अलग तरीके से, देखिए पूरी तरीके से समझेंगे यथार्थवाद का अर्थ क्या होता है, वास्तविक विज्ञान, इसकी जो विशेषताएं हैं उनको समझेंगे, जानेंगे और पूरी तरीके से कंठस्थ करने वाले हैं। यानी कि आज के बाद वाद हमको कहीं भी मिल जाए हम इनको छोड़ेंगे नहीं। ठीक है, चलिए फिर शुरू करते हैं आज की बेहतरीन और अमेजिंग क्लास। आपके चार वाद होते हैं, आदर्शवाद, प्रकृतिवाद, प्रयोजनवाद, यथार्थवाद। आप किसी भी यूनिवर्सिटी से, किसी भी कॉलेज से, कहीं से भी हो, आपको वाद हर जगह मिलेंगे। चलिए शुरू करते हैं आज की बेहतरीन और अमेजिंग क्लास। देखिए, सबसे पहले आदर्शवाद, आइडियलिज्म क्या होता है। आदर्शवाद जो विचारधारा है, प्राचीनतम विचारधारा है, सबसे पुरानी विचारधारा है। बहुत ज़्यादा एक्सप्लेन अगर देखना है, जानना है, सुनना है तो वो क्लासेज आप देख लेना बाद में। ठीक है, इस क्लास में मैं बहुत अधिक एक्सप्लेन नहीं करूंगा, जितना जरूरी होगा उतना कर दूंगा। ठीक है, क्योंकि अलग अलग पहले भी पढ़ाया हुआ है, आज सिर्फ हम एक तरीके से रिवाइज ही करेंगे। आदर्शवाद एक विचारधारा, प्राचीनतम विचारधारा है, सबसे पुरानी विचारधारा है। पॉइंट को याद रखिए, यह विकास सुकरात, इसका विकास सुकरात और उसके शिष्य ने किया था, प्लेटो ने। उसका शिष्य कौन था? प्लेटो था। ठीक है, जो यह विचारधारा है इसका विकास सुकरात और उसके शिष्य किसने? प्लेटो ने किया था। यह विचारधारा ब्रह्मांड को ईश्वर के द्वारा निर्मित मानती है। जो आदर्शवाद की विच-, पेन और कॉपी उठा करके तुरंत नोट कर लो। क्या नोट करना है? यह जो विचारधारा है वह ब्रह्मांड को ईश्वर के द्वारा निर्मित मानती है। आदर्शवाद कहता है जो हमारा ब्रह्मांड है इसको ईश्वर ने बनाया है, ईश्वर का निर्माण है ये, ईश्वर ने इसको रचा है। ठीक है, और आदर्शवाद यह मानती है कि इस वस्तु जगत की अपेक्षा आध्यात्मिक जगत श्रेष्ठ है। तुरंत पेन कॉपी उठा करके लिख लो, आदर्शवाद मानता है कि आध्यात्मिक जगत श्रेष्ठ है। ठीक है, और इस संसार की रचना ईश्वर ने की है। ओके, यह विचारधारा ब्रह्मांड को ईश्वर के द्वारा निर्मित मानती है।
देखिए, यह ईश्वर को अंतिम सत्य और आत्मा को ईश्वर का अंश मानती है। यह कहती है, आदर्शवादी कहते हैं कि हमारे अंदर जो आत्मा है वह ईश्वर का ही एक हिस्सा है, ईश्वर का ही एक पार्ट है, अंश है, और मनुष्य जीवन का अंतिम उद्देश्य आत्मा की अनुभूति है। ठीक है, चलिए आदर्शवाद क्या कहता है कि ईश्वर का, ईश्वर को अंतिम सत्य और आत्मा को ईश्वर का क्या एक हिस्सा मानती है। आदर्शवाद का अर्थ क्या होता है, मीनिंग ऑफ आइडियलिज्म क्या होता है, हम ये भी जानेंगे। आदर्शवाद को अंग्रेजी में आइडियलिज्म कहा जाता है। क्या कहा जाता है? आइडियलिज्म कहा जाता है। आदर्शवाद को अंग्रेजी में आइडियलिज्म कहा जाता है। जो आइडियलिज्म है यह हमारा दो शब्दों से मिलकर के बनता है। एक शब्द है हमारा आइडिया, दूसरा शब्द है इज्म। क्या है? पहला शब्द क्या है? आइडिया, दूसरा शब्द क्या है? इज्म। बीच में ये जो आई है ना, यह अक्षर उच्चारण के सौंदर्य के लिए प्रयुक्त किया गया है। सौंदर्य यानी कि वैसे अगर वैसे लिखते क्या, वैसे क्या लिखा जाता? I D E A I S M, ये लिखा जाता, लेकिन ये हो जाता आइडियलिज्म, यानी कि देखने में अच्छा नहीं लगता, बोलने में बढ़िया नहीं लगता, तो हमने उसकी क्या कर दी, सुंदरता बढ़ा दी। आप लोग क्रीम पाउडर पो, पोतते हो, किसके लिए पोतते हो? ताकि आप सुंदर दिखो। मेकअप करते हो सुंदर दिखने के लिए, है ना। लोग तो खूब क्रीम पाउडर पोतते हैं। तो यहाँ पे, यहाँ पे एल, एल बढ़ाया गया है ताकि जो शब्द लिखा है उसकी सुंदरता बढ़ जाए। ठीक है, आइडिया का अर्थ होता है विचार और इस्म का अर्थ होता है वाद। ठीक है, तो यह इसको हम आदर्शवाद को विचारवाद के नाम से भी जानते हैं। किस नाम से जानते हैं? विचारवाद के नाम से भी हम इसको जानते हैं, क्योंकि आइडिया का मतलब होता है विचार और इज्म का मतलब होता है वाद। बढ़ जाएं आगे, चलिए, इसलिए इसे विचारवाद भी कहा जाता है। प्रेजेंट टाइम की अगर बात करें तो हम इसको प्रत्ययवाद, विचारवाद, अध्यात्मवाद के स्थान पर आदर्शवाद शब्द का अधिक प्रयोग करते हैं। कहने को तो इसको हम प्रत्ययवाद भी कह सकते हैं, कहने को विचारवाद, आत्म अध्यात्मवाद भी कह सकते हैं, क्योंकि ये अध्यात्म को ही श्रेष्ठ मानता है, इसलिए हम इसको अध्यात्मवाद भी कह सकते हैं, लेकिन हम इसको आदर्शवाद कहेंगे। आदर्शवादी जो दार्शनिक हैं वो विचारों को ही सत्य मानते हैं। जो आदर्शवादी जो दार्शनिक हैं वो क्या हैं, विचारों को यानी थॉट्स को ही सत्य मानते हैं। प्लेटो ने, प्लेटो ने भी चिंतन और विचारों को विच, चिंतन, विचारों और तर्क, इनको ही महत्व दिया है। ठीक है, एक, एक सेकंड, ठीक, अब सही है।
अब सही है। चलिए आगे बढ़ते हैं। आदर्शवाद की परिभाषाएं देखिए, देखिए आदर्शवाद की क्या परिभाषाएं हैं। सबसे पहले एडम्स के अनुसार आदर्शवाद एक, सुनिए एडम्स, देखिए कोई भी वाद आप पढ़ें, कोई भी टॉपिक पढ़ें, मैं हर क्लास में बोलता हूं उसकी डेफिनेशन जरूर रट लेना। आदर्शवाद एक अथवा दूसरे रूप में दर्शन के समस्त इतिहास में व्याप्त है, ऐसा एडम्स कहते हैं। ये उनकी डेफिनेशन है, आप इसको याद कर लीजिए, ठीक है। चलिए रॉस क्या कहते हैं, देखिए सॉरी रॉस के अनुसार रॉस क्या कहते हैं, आदर्शवाद एक, आदर्शवाद के अनेक रूप हैं, आदर्शवाद के अनेक रूप हैं, किंतु सबका सार यह है कि मन या आत्मा ही इस जगत का पदार्थ है। आदर्शवाद के अनेक रूप हैं, लेकिन जो हमारी आत्मा है वही इस जगत का पदार्थ है और मानसिक स्वरूप क्या है, सत्य है, ठीक है। ये डेफिनेशन रॉस की है। आदर्शवाद की कुछ आधारभूत मान्यताएं हैं जो हमको ध्यान में रखनी होंगी। नंबर एक, क्या मान्यता है? भौतिक जगत की अपेक्षा जो आध्यात्मिक जगत का महत्वपूर्ण स्थान बताया गया है आदर्शवाद में। आदर्शवाद की मान्यता है, आदर्शवाद ये मानता है कि जो भौतिक जगत है हमारा, उसकी अपेक्षा जो हमारा आध्यात्मिक जगत है वह श्रेष्ठ है, महत्वपूर्ण स्थान रखता है। आदर्शवाद के अनुसार भौतिक वस्तुएं वह, वह भौतिक, वह भौतिक जगत का नाशवान होने के कारण अस्थायी है। क्या कहता है कि आदर्शवाद के अनुसार जो भौतिक वस्तुएं हैं वह ज-, भौतिक जगत नाशवान होने के कारण अस्थायी हैं और जो आध्यात्मिक जगत है वह सत्य, स्थायी और वास्तविक है। सेकंड पॉइंट कहता है ब्रह्मांड मानव मस्तिष्क में निहित है। पूरा ब्रह्मांड कहाँ है? मानव के मस्तिष्क में निहित है। कैसे? आदर्शवाद यह मानता है कि इस जगत की आधारभूत बातें मानव आत्मा और मस्तिष्क में विद्यमान हैं। आदर्शवाद क्या मानता है कि इस जगत की जितनी भी आधारभूत बातें हैं जो मानव आत्मा और मस्तिष्क में निहित हैं, इस कारण यह भौतिक पदार्थ को महत्व नहीं देता है। किसको महत्व नहीं देता है? यह भौतिक पदार्थ को महत्व नहीं देता है। वह मानते हैं कि मस्तिष्क में विचार पहले आता है और वस्तु की कल्पना बाद में जन्म लेती है। यानी कि हम किसी भी चीज़ के बारे में सोचें तो क्या होगा, उसका विचार हमारे दिमाग में पहले आ जाएगा, कल्पना हम उसकी बाद में करेंगे। ठीक है, तो इसलिए कहा गया है कि विचार शाश्वत और परिवर्तनशील होते हैं। विचार कैसे होते हैं? शाश्वत और परिवर्तनशील होते हैं। ठीक है, जैसे उदाहरण की बात करें, जैसे मान लिया कार आज है कल नष्ट हो सकती है, परंतु कार का विचार नष्ट नहीं हो सकता है। कार आज है लेकिन कल नष्ट हो सकती है, लेकिन कार का विचार कभी नष्ट नहीं हो सकता। सिंपल सा उदाहरण है इसका, ठीक है। इस जगत में मन, ये अगली सेकेंड, हाँ नेक्स्ट, इस जगत में क्या है, अगली जो आधारभूत इसकी मान्यता है आदर्शवाद की, वो ये है, इस जगत में मनुष्य सर्वश्रेष्ठ है। इस जगत में मनुष्य सर्वश्रेष्ठ है, ऐसा आदर्शवाद कहता है। आदर्शवाद का मानना है कि इस जगत में मनुष्य सर्वश्रेष्ठ है, उसके अंदर बुद्धि, तर्क और आध्यात्मिक गुण होते हैं, इसलिए भाई जाहिर सी बात है कि वो श्रेष्ठ है। नेक्स्ट पॉइंट है हमारा मनुष्य की प्रकृति में संश्लेषण। देखिए मनुष्य की प्रकृति में संश्लेषण, इसका अभिप्राय है कि मानव जीवन तथा प्राकृतिक प्रक्रिया के कुछ समान उद्देश्य होते हैं। इसका मतलब ये होता है कि मानव जीवन और जो प्राकृतिक प्रक्रिया है इसके कुछ समान उद्देश्य होते हैं, जिससे वह एक साथ चलती है, और इसी कारण मानव और प्रकृति में सदैव क्या होता है, एक समन्वय बना रहता है, एक समायोजन बना रहता है, और दोनों ही किसी लक्ष्य की प्राप्ति में एक साथ काम भी करते हैं। ठीक है, आगे बढ़ जाएंगे इसी के साथ। फिफ्थ नंबर इसकी मान्यता क्या है, ब्रह्मांड की रचना आध्यात्मिक शक्ति के द्वारा होती है। आदर्शवाद मानता है कि यह ब्रह्मांड ईश्वरीय शक्ति द्वारा निर्मित है, इसको ईश्वर ने निर्माण किया है, ईश्वर ने इसका, इसको रच, इसकी रचना की है। ठीक है, ब्रह्मांड में आध्यात्मिक मूल्यों का महत्व क्या है? आदर्शवाद सत्यम शिवम सुंदरम में विश्वास रखता है। आदर्शवाद सत्यम शिवम सुंदरम में विश्वास रखता है और यह स्वीकार करता है कि मानव जीव का उद्देश्य इन मूल्यों को जानना है, इनका अर्थ जाने, समझे, इन मूल्यों को जाने, ठीक है, अपने अंदर उतारे इसको। आत्मा और परमात्मा के अस्तित्व को मानना भी इसकी एक मान्यता है। आदर्शवादी यह मानकर चलते हैं कि आत्मा और परमात्मा इतने सूक्ष्म हैं कि इनको देखा नहीं जा सकता, लेकिन इनका अनुभव अवश्य किया जा सकता है। भाई पर आत्मा निकल गई, आदमी क्या हो गया? आत्मा निकल गई तो आदमी क्या हो गया? मर गया, है ना। तो वहां पे क्या है, हमें आत्मा की अनुभूति हुई, आत्मा को हम देखे नहीं, लेकिन आत्मा उसके अंदर थी, निकल गई, आदमी मर गया, है ना। इसलिए हम लोग कहते हैं क्या, परमात्मा भी कहीं ना कहीं है जो हम देख नहीं सकते। तो इस प्रकार से आदर्शवाद पूरी तरीके से खत्म होता है। आदर्शवाद की हमने एक ही लाइन हमको याद रही, क्या याद रह गई? आदर्शवाद जो है वह आध्यात्मिक जगत को श्रेष्ठ मानता है और कहता है कि इस ईश्वर, इस जगत की रचना ईश्वर ने की है और जो हमारे अंदर क्या है, ईश्वर का ही एक हिस्सा है जो कि आत्मा के रूप में विराजमान है। ठीक है, याद रखना लाइन।
सब कुछ भूल जाना है, लाइन मत भूलना आदर्शवाद की। प्रकृतिवाद की भी कुछ ऐसी लास्ट एक लाइन बता देंगे, आपको याद रहेगा, दोनों में कंपैरिजन कर पाएंगे आप। प्रकृतिवाद ठीक से पढ़ लेंगे तो आपको ही याद रहेगी। प्रकृतिवाद यहाँ पे थोड़ा कलर चेंज कर लेंगे, नहीं तो दिक्कत हो जाएगी। चलिए ठीक है, यही सही है। हाँ, प्रकृतिवाद क्या है, देखिए जो प्रकृतिवाद की विचारधारा है यह केवल भौतिक ब्रह्मांड में आस्था रखती है। जो प्रकृतिवाद है यह भौतिकवाद में, भौतिक ब्रह्मांड में आस्था रखती है। यह प्रकृति को सर्वोत्तम सत्ता के रूप में स्वीकार करता है। ठीक है, किसकी बात कर रहे हैं? प्रकृतिवाद की बात कर रहे हैं, ध्यान में रखिएगा, भूलना नहीं। प्रकृतिवाद अध्यात्म को किसी भी प्रकार कोई महत्व नहीं देता। पेन पेंसिल उठा के तुरंत नोट करो इस लाइन को, इतना अभी अभी नोट करो, बाकी बाद में नोट करते रहना। प्रकृतिवाद जो है यह अध्यात्म को किसी भी प्रकार कोई महत्व नहीं देता, इसके लिए अध्यात्मवाद कुछ है ही नहीं, यह प्रकृति को मूल तत्व मानता है। ठीक है, आदर्शवाद क्या कह रहा था भैया? आदर्शवाद कह रहा था कि आध्यात्मिक जगत ही श्रेष्ठ है, लेकिन प्रकृतिवाद तो अध्यात्म को कोई किसी प्रकार को कोई महत्व ही नहीं दे रहा है, इसके लिए अध्यात्म कुछ है ही नहीं। आदर्शवाद कहता है, आदर्शवाद कहता है कि आध्यात्मिक जगत ही श्रेष्ठ है। तो ये दो लाइनें लिख लो, कंपैरिजन याद रहेगा। इस सिद्धांत के अनुसार हर एक वस्तु प्रकृति से जन्म लेती है और फिर उसी में विलीन हो जाती है। बात बिल्कुल सही और सटीक है कि जो है हमारा प्रकृतिवाद कहता है कि कोई भी वस्तु हो, इंसान हो, कोई भी कितनी सुई से लेकर के एरोप्लेन हवाई जहाज तक की अगर बात करें तो हर चीज़ इस प्रकृति से ही जन्म लेती है और उसके बाद इस प्रकृति में ही विलीन हो जाती है। ऐसा कौन कहते हैं? ऐसा प्रकृतिवादी कहते हैं। ये लाइनें आप अपने घर अपने साथ लेके जाएंगे, ठीक है। हालांकि बैठे घर में ही हैं आप, अपने पास रखिएगा। अभी बाद में अपने घर में मम्मी पापा को सुनाना कि प्रकृतिवाद ये कहता है, आदर्शवाद ये कहता है, दूसरे को सुनाएंगे, याद रहेगा। चलिए, प्रकृतिवाद के अनुसार प्राकृतिक पदार्थ और क्रियाएं ही सत्य हैं। प्रकृतिवाद के अकॉर्डिंग जो प्राकृतिक पदार्थ हैं, जो प्राकृतिक एक्टिविटीज हैं, वही क्या हैं? सत्य हैं। यह भी एक पुराना और सॉरी यह भी एक अत्यंत प्राचीन दर्शन है। भारतीय दर्शन में तो मनुष्य को प्राकृतिक तत्वों क्षिति, जल, पावक, गगन, समीरा से ही निर्मित माना गया है। ठीक है, जो प्राकृतिक तत्व होते हैं पांच, उन्हीं से इसको क्या है जो है निर्मित माना गया है। क्षिति का मतलब क्या होता है? भूमि। क्षिति का मतलब भूमि है ना। जल का मतलब पानी, पावक आग, गगन आकाश, समीरा हवा, है ना। यही तो पांच तत्व होते हैं हमारे अंदर। चलिए आगे बढ़ते हैं। प्रकृतिवाद का अर्थ क्या होता है, देखिए अब हम इसका मीनिंग पढ़ेंगे। मीनिंग ऑफ नेचुरलिज्म। प्रकृतिवाद शब्द में प्रकृति शब्द का दो अर्थों में प्रयोग किया गया है, भौतिक प्रकृति और मानव प्रकृति। जो प्रकृतिवाद है उसका अर्थ क्या है? प्रकृति शब्द का दो अर्थों में प्रयोग किया गया है, तो भौतिक प्रकृति, दूसरा मानव प्रकृति। ठीक है, देखिए भौतिक प्रकृति को दर्शन शास्त्र के प्रकृतिवादी सिद्धांत में सहवस्तु यानी कि रियलिटी माना गया है। मानव प्रकृति की व्याख्या मनोविज्ञान करता है। कौन करता है? मनोविज्ञान करता है। प्रकृतिवाद विज्ञान में आस्था रखता है। प्रकृतिवाद किसमें आस्था रखता है? विज्ञान में आस्था रखता है। लाइन तुरंत नोट कर लो ये वाली, ठीक है। प्रकृतिवाद विज्ञान में आस्था रखता है, ठीक है, विज्ञान में आस्था रखता है, क्योंकि विज्ञान के सहारे ही हम प्रकृति के रहस्यों का पता लगा सकते हैं। प्रकृति ही समस्त विश्व की कौन है? रचनाकार और पालनहार है। ठीक है, चलो बढ़ते हैं आगे। प्रकृति ही नियम है और वही नियंता भी, प्रकृति ही साधन है और वही साध्य भी, प्रकृति ही आदि है और प्रकृति ही अंत भी। क्या लाइन लिखी है, बहुत बढ़िया। देखिए आप लोगों के लिए कितनी मेहनत से लिखा जाता है। प्रकृतिवाद की बात चल रही है भैया, अगर ये लाइन आप लिख देंगे ना, नंबर पूरे पूरे लेकर के आएंगे। ऐसी लाइनों को जो ये मैंने, जो ये मैं लिखता हूँ ना, ऐसे इन्वर्टेड में, कॉमास में, ऐसे इनको बिल्कुल रट्टा मार लिया करो। ये चीज़ें बहुत न-, मतलब पूरे के पूरे नंबर दिलाती हैं, ये सोच के रखिए। प्रकृति क्या है? प्रकृति ही नियम है और वही नियंता भी, प्रकृति ही साधन है और वही साध्य भी, प्रकृति की, प्रकृति ही आदि है और प्रकृति ही अंत भी है। ओके, चलिए आगे बढ़ें। प्रकृतिवाद की परिभाषाएं क्या हैं, हम परिभाषाएं जानेंगे, डेफिनेशंस जानेंगे। ब्राइस क्या कहते हैं? प्रकृतिवाद एक प्रणाली है और जो कुछ आध्यात्मिक है उसका बहिष्कार ही उसकी प्रमुख विशेषता है। अभी मैंने इसके ऊपर क्या कहा था पहले, अभी मैंने आपको पढ़ाया था कि जो प्रकृतिवाद है इसके लिए अध्यात्मवाद कुछ है ही नहीं, यह अध्यात्मवाद को किसी प्रकार का कोई महत्व नहीं देता है, जबकि आदर्शवाद कहता है कि आध्यात्मिक जगत ही श्रेष्ठ है, लेकिन प्रकृतिवाद अध्यात्म का बहिष्कार करता है।
उसको कुछ समझता ही नहीं है, कहता है अध्यात्म में अध्यात्मवाद कुछ है ही नहीं, आध्यात्मिक जगत कुछ है ही नहीं। ये उसका क्या करता है, बहिष्कार करता है। यही इसकी क्या है, प्रमुख विशेषता है। चलिए आगे बढ़ते हैं। जेम्स वाट क्या कहते हैं भाई, जेम्स वाट की बात सुनते हैं। प्रकृतिवाद वह सिद्धांत है जो प्रकृति को ईश्वर से अलग करता है। प्रकृतिवाद वह सिद्धांत है जो प्रकृति को ईश्वर से अलग करता है और उसके बाद आत्मा को पदार्थ के अधीन कर देता है और अपरिवर्तनीय नियमों को सर्वोच्चता प्रदान करता है। ठीक है, ऐसा जेम्स वाट कहते हैं। प्रकृतिवाद के कुछ मूल सिद्धांत हैं जिनको हम अपने अंदर उतार लेंगे, लिख लेंगे, नोट कर लेंगे। सीधी सी बात है, जो पढ़ाया है वही लिखना है, कुछ भी चेंजिंग नहीं करनी है। अच्छा बच्चा होता है वह अर्थ और परिभाषा पढ़ के विशेषताएं अपने आप निकाल लेता है। ठीक है, चलिए, यह भौतिक संसार ही सत्य है, अभी हमने आप पहले पढ़ा। ब्रह्मांड की रचना एक प्राकृतिक क्रिया है, प्राकृतिक प्राकृतिक क्रिया है ये। मनुष्य संसार की सर्वश्रेष्ठ और सर्वोत्कृष्ट रचना है। जो मनुष्य है इस यह संसार की सबसे श्रेष्ठ और सर्वोत्कृष्ट रचना है। प्रकृति अंतिम सत्ता या वास्तविकता है। प्रकृति के नियम अपरिवर्तनीय हैं, उनको परिवर्तित नहीं किया जा सकता। प्रकृतिवाद में धर्म और ईश्वर का कोई स्थान नहीं है। प्रकृतिवाद अध्यात्म को कुछ नहीं मानता। इस सृष्टि का निर्माण वस्तु या तत्व से हुआ है। मानव की मूल प्रवृत्ति पशुओं के समान होती है। वास्तविकता की व्याख्या केवल प्राकृतिक विज्ञानों द्वारा, जो वास्तविकता क्या है अगर हमको ये जानना है तो हमें विज्ञान का सहारा लेना पड़ेगा। बिना विज्ञान के हम वास्तविकता की जानकारी प्राप्त नहीं कर सकते, ऐसा प्रकृतिवाद कहता है। यह विज्ञान में आस्था रखता है। संसार का कर्ता या कारण दोनों स्वयं प्रकृति ही है। कौन है? प्रकृति। ठीक है, अब हम इसकी कुछ विशेषताएं पढ़ेंगे। सिद्धांत पढ़ लिए, विशेषताएं पढ़िए। देखिए, प्रकृतिवाद को बिल्कुल कंठस्थ करके जाएंगे। प्रकृतिवाद की कुछ विशेषताएं। नंबर एक, बाल केंद्रित शिक्षा क्या है? प्रकृतिवाद शिक्षा में बाल केंद्रित शब्द का प्रयोग सबसे पहले जॉन एडम्स ने किया था। जो प्रकृतिवादी शिक्षा है इसमें बाल केंद्रित शब्द का प्रयोग सबसे पहले जॉन एडम्स ने किया था। इसमें शिक्षक, पाठ्यक्रम और परीक्षा के स्थान पर बालक को शिक्षा का केंद्र माना जाता है। आज भी हम बालक को सेंटर में रख करके शिक्षा प्रदान करते हैं। ठीक है, पुस्तकीय ज्ञान का विरोध किया गया था, यानी कि बच्चे को रट्टू तोता नहीं बनाना है, उसको व्यवहारिक नॉलेज भी देना है, बाहर से भी सिखाना है। प्रकृतिवादी जो है वो पुस्तकीय शिक्षा को अनावश्यक मानते हैं। बच्चा अगर पढ़ेगा तो वो किताबी कीड़ा हो जाता है। उनका मत है कि इस काल की शिक्षा का आधार करके सीखना, करके सीखना, लर्निंग बाय डूइंग, जो कि आज चलन में है। आज हम लोग बच्चे को सेंटर में रख करके बच्चे को लर्निंग बाय डूइंग करने के लिए कहते हैं, यानी कि करके सीखता है बच्चा। बच्चे को ग्रुप में बैठा दो, बच्चा खुद करेगा, सीखेगा, अपने सहयोगी से पूछेगा तो बच्चा जल्दी सीखेगा। निरीक्षण और अनुभव होना चाहिए, ठीक है। बालक को फ्रीडम देनी चाहिए, बालक को फ्रीडम देनी चाहिए। बालक की शिक्षा में हस्तक्षेप ना करके उसको स्वतंत्रता दे करके शिक्षा ग्रहण करने का अवसर दिया जाना चाहिए। बालक को फ्री रह करके स्वतंत्रता दी जाए। प्रगतिशीलता क्या है? जिस प्रकार बालक का शारीरिक विकास आयु के साथ साथ होता है, उसी प्रकार शिक्षा को धीमे धीमे प्रगति करनी चाहिए। बच्चे को एकदम से इंजीनियर नहीं बना देना है, उसको धीरे धीरे आगे बढ़ाना है, एकदम से उसको विद्वान नहीं बना देना है। चलिए, बहुत ही अच्छी लाइन, न्याय, स्वतंत्रता और भाई भाईचारे का विकास। शिक्षा ऐसी हो जिससे लोगों में सामाजिक न्याय की भावना, समानता, स्वतंत्रता की भावना, भाईचारे की भावना का विकास हो, एक दूसरे को, एक दूसरे के प्रति हम की भावना हो, भाईचारे की भावना होनी चाहिए। ऐसी शिक्षा बालक को दी जानी चाहिए। ठीक है, हमने आदर्शवाद पढ़ लिया, हमने प्रकृतिवाद पढ़ लिया, अब हम प्रयोजनवाद पे हैं, इसके बाद हम यथार्थवाद को पढ़ेंगे। ठीक है, चार वाद आज हम कंप्लीट करके जाएंगे, आप इत्मीनान से बैठे रहिए। ठीक है, 23 मिनट की क्लास हो चुकी है, मुझे लगता है इतना ही और लगेगा। चलिए, उसके जबकि मैं बहुत जल्दी जल्दी पढ़ा रहा हूँ, बहुत जल्दी स्पीड से पढ़ा रहा हूँ, क्योंकि ये क्लासेस मैं पहले दे चुका हूँ, लेकिन सब अलग अलग पढ़ाया हूँ, आज सब एक साथ होगा। देखिए, प्रयोजनवाद क्या है? तो अच्छा, दो चीजों दो चीजें आपने पढ़ी, आदर्शवाद, प्रकृतिवाद, दोनों में अंतर क्या दिखाई पड़ा आपको? अंतर क्या दिखाई पड़ा? अंतर दोनों में आपने क्या लिखा? नोटबुक है आपके पास, आपने आपको आपने लिखा कि जो आदर्शवाद है वो कह रहा था कि आध्यात्मिक जगत श्रेष्ठ है, और प्रकृतिवाद कह रहा था और जो है प्रकृतिवाद अध्यात्म को किसी भी प्रकार कोई महत्व नहीं देता है। जो प्रकृतिवाद है वह विज्ञान में आस्था रखता है। ठीक है, इतनी बात याद रखना। दो पॉइंट लिख लिया आपने दोनों में अंतर। तीसरा तीसरा अंतर अभी बताऊंगा, लिखना। प्रयोजनवाद को हम अर्थक्रियावाद, व्यवहारवाद, कारणवाद, अनुभववाद, प्रयोजनवाद कितने नामों से जानते हैं? कितने सारे नाम हैं। प्रयोजनवाद को हम अर्थक्रियावाद, व्यवहारवाद, कारणवाद, अनुभववाद, प्रयोजनवाद, इतने सारे नामों से जानते हैं। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। प्रयोजनवादी वस्तुतः मानव जीवन के वास्तविक पक्ष पर अपना स्थान केंद्रित रखते हैं। प्रयोजनवादी वस्तुओं और क्रियाओं की व्याख्या करने के चक्कर में नहीं पड़ते। वे न आत्मा को मानते हैं ना परमात्मा को मानते हैं, सीधी सी बात है।
लो भैया, आदर्शवाद कहता है आध्यात्मिक जगत श्रेष्ठ है, प्रकृतिवाद भी अध्यात्म को नहीं मान रहा है, और प्रयोजनवाद तो कहता है ना आत्मा है ना परमात्मा है। यह ना आत्मा को मानता है ना परमात्मा को मानता है। इसके अनुसार क्या मन का ही दूसरा नाम परमात्मा है और मन एक पदार्थ जन्य क्रियाशील तत्व मात्र कह दिया उसको। प्रयोजनवादी जो हैं यह ज्ञान को साध्य ना मान करके मानव जीवन को सुखमय बनाने का साधन मानते हैं। ठीक है, और आगे देखते हैं, यूनानी सोफिस्टो कहते हैं कि मनुष्य ही सभी वस्तुओं का मापदंड है और सभी सत्य मानवीय सत्य हैं। प्रयोजनवाद का अब हम थोड़ा अर्थ जानेंगे, अब तक हम इसकी अवधारणा पढ़ रहे थे। आधा प्रयोजनवाद आपको समझ में आ गया होगा, थोड़ा बहुत आप समझ, जो रह गया वो आप समझ में आ जाएगा। मीनिंग ऑफ प्रैग्मेटिज्म। प्रैग्मेटिज्म शब्द की उत्पत्ति ग्रीक शब्द प्रैग्मे, प्रैग्मेटिकोस से मानी जाती है। किससे मानी जाती है? प्रैग्मेटिकोस से मानी जाती है प्रैग्मेटिज्म की उत्पत्ति। प्रैग्मेटिकोस शब्द प्रैग्मा पैरामाटोस से निकला है। प्रैग्मेटिकोस शब्द जो है वह प्रैग्मा और पैरामाटोस से निकला है, जिसका अर्थ होता है अ थिंग डन, यानी कि किया गया काम। ठीक है, या फिर हम कह सकते हैं अ बिजनेस डीड, एक व्यवसाय, अ इफेक्टिव एक्शन, एक प्रभावी कार्य। जो प्रैग्मेटिज्म है इसकी उत्पत्ति लैटिन भाषा के शब्द प्रैग्मेटिकस से भी मानी जाती है, जिसका अर्थ होता है व्यावहारिकता। प्रैग्मेटिज्म का शाब्दिक अर्थ है व्यवहारिकता और एवं उपयोगिता। ठीक है, और बढ़ते हैं। प्रैग्मेटिज्म वह दर्शन है जिसके अनुसार सिद्धांतों की सत्यता का निर्णय वस्तुओं तथा तथ्यों के व्यवहारिक परिणामों के आधार पर होता है। जेम्स we Pratt कहते हैं कि प्रयोजनवाद हमें अर्थ का सिद्धांत, सत्य का सिद्धांत, ज्ञान का सिद्धांत और वास्तविकता का सिद्धांत देता है। यानी कि जो प्रयोजनवाद है वह वास्तविकता पर बल देता है कि सच्चाई क्या है, मतलब इसकी मेन पॉइंट तक, गहराई तक जाता है ये। ठीक है, ये मानता नहीं है, ये कहता है कि जो सामने दिख रहा है हम वही मानेंगे, आप इसको कुछ और कहते हैं हम उसको नहीं मानेंगे। ये वास्तविकता पर बल देता है। कौन? प्रयोजनवाद। रॉस क्या कहते हैं इसके बारे में? रॉस कहते हैं प्रयोजनवाद एक मानवीय दर्शन है जो यह स्वीकार करता है कि मनुष्य क्रिया की अवधि में अपने मूल्यों का निर्माण करता है और यह स्वीकार करता है कि वास्तविकता सदैव निर्माण की अवस्था में रहती है। वास्तविकता पर बल दे रहे हैं। प्रयोजनवाद के आधारभूत कुछ सिद्धांत हैं, इनको हम पढ़ेंगे तो हमारे समझ में और आ जाएगा प्रयोजनवाद। ठीक है, आराम से बैठिए, जल्दी कोई नहीं है, ठीक से पढ़िए। प्रयोजनवाद के आधारभूत सिद्धांत क्या है? B.Ed का एग्जाम है, जितना बेहतर कर पाएंगे आगे उतनी आसानी रहेगी। प्रयोजनवाद का मूल सिद्धांत यह है कि अनुभव ही सब वस्तुओं की वास्तविक परीक्षा है और सत्य वह है जो अपने आप को उत्तम सिद्ध कर दे। प्रयोजनवाद का मूल सिद्धांत है कि अनुभव ही सब वस्तुओं की वास्तविक परीक्षा है और सत्य वह है जो अपने आप को उत्तम सिद्ध कर दे। भाई अगर आप, आप कह रहे हैं कि ये बात सत्य है, लेकिन अगर आपसे कहा गया सिद्ध करो, अब आप उसको सिद्ध कर नहीं पा रहे हो, कैसे मान लिया जाएगा कि आप सत्य कह रहे हो, सच, सच कह रहे हो? तो सत्य तो वही है जो अपने आप को सिद्ध कर दे कि मैं फैक्ट हूं, मैं सत्य हूं। आप अपनी बात रख रहे हो तो उसको सिद्ध करने की क्षमता भी तो होनी चाहिए, है ना। अगर आप उसको सिद्ध नहीं कर पाओगे तो मार के भगाए जाओगे, मतलब झूठ बोल लोगों द्वारा कहे जाओगे कि आप झूठ बोल रहे हो, जबकि आप सच बोल रहे होगे। कारण होगा कि आप सिद्ध नहीं कर पा रहे होगे, है ना। तो बेहतर यह है कि आप अगर सत्य बोल रहे हैं तो उसको सिद्ध करने की क्षमता आपके अंदर होनी चाहिए, ऐसा भैया प्रयोजनवादी कहते हैं। जो सिद्धांत काम करते हैं वही सत्य हैं, जो सिद्धांत काम ही नहीं करते, जिन सिद्धांतों पर हम काम नहीं कर सकते वो सत्य काहे के? फैक्ट तो वही है ना कि जो काम करे, जो उपयोगी हो, जो सही हो, सच हो, सिद्ध कर सके बात को। मानव प्रयासों का अत्यधिक महत्व है। जो मानव एफर्ट्स लगाता है, जो प्रयास करता है, उनका बहुत महत्व है। मनुष्य और इसका सिद्धांत ये हम क्या पढ़ रहे हैं, प्रयोजनवाद के आधारभूत सिद्धांत, ठीक है। मैं दिखा देता हूं, आप लोग पता नहीं भूल जाओ। मनुष्य क्या है, एक सामाजिक प्राणी है, इसलिए उसे सामाजिक कुशलता का गुण प्राप्त करना चाहिए। यानी कि समाज में कैसे रहना, उठना बैठना, लोगों के साथ आना जाना, घूमना, समाज में रहना कैसे है, इसकी कुशलता उसके पास होनी चाहिए, इसकी स्किल उसको सीखनी चाहिए। मानव स्वयं अपने मूल्यों का निर्माण करता है। आपकी कितनी वैल्यू है ये आप खुद क्रिएट करते हैं। आपकी समाज में क्या वैल्यू है, आपकी समाज में क्या छवि है, लोग आपको किन नज़रों से देखते हैं, यह आप स्वयं क्रिएट करते हैं, कोई दूसरा क्रिएट नहीं करता। आप चाहे आप अमीर हो या गरीब हो, आपके पिताजी चाहे कितने भी अमीर हों, लेकिन अगर आप लोफरों वाले काम करते हैं तो आपकी वैल्यू जीरो बटा जीरो है, है ना। लेकिन अगर भले ही आप कितने भी गरीब हों, लेकिन अगर आप एक सिद्धांतवादी और एक अपने क्या कहते हैं उसको, अपने सिद्धांतों पर चलने वाले इंसान हैं, तो समाज में आपकी वैल्यू होगी, ठीक है। तो अपने मूल्यों का निर्माण आप स्वयं करते हैं कि आपकी वैल्यू क्या है, आपका मूल्य क्या है। मानव अपने वर्तमान और भविष्य का स्वयं सर्जक है। मनुष्य ही है जो अपने वर्तमान और अपने भविष्य का निर्माण स्वयं करता है। हमारा आने वाला कल कैसा होगा आज के समय पर डिपेंड करता है कि आज हम क्या कर रहे हैं। जैसा आज हम करेंगे उसी प्रकार से आगे हमारे सामने टाइम आता जाएगा। तो ये ना कहें कि हमारी किस्मत खराब है, हमारे दिन खराब हैं, हमारा समय खराब है।
ये सब आप, आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आप क्या करते हैं, वर्तमान आप कैसा गुजर रहे हैं। क्या वर्तमान में आप सिर्फ डेढ़ जी बी डाटा खर्च कर रहे हैं, सिर्फ उतना खर्च करके बैठ जाते हैं, मौज ऐप पे मौज लेते हैं, इंस्टाग्राम पे रील्स देखते हैं, या क्या करते, या फेसबुक पर टाइम स्पेंड करते हैं, या फिर अपने आप को किताबों और क्लासेस के बीच में अपने आप को क्या करते हैं, बिजी रखते हैं। क्या आप, आप लोग अपने मोबाइल फ़ोन से या अपने जो मनोरंजक साधन है उनसे प्यार ना करके किताबों से प्यार करें तो क्या होगा, आपकी लाइफ बहुत बेहतरीन हो जाएगी। चलो हम तो बहुत बड़े ज्ञानी बन रहे हैं। आगे बढ़ते हैं। मानव अपने वर्तमान भविष्य का स्वयं सर्जक है, ठीक है। प्रयोजनवादी शिक्षा की विशेषताएं देखिए, कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ प्रैग्मेटिक एजुकेशन क्या है। मानव प्रयत्नों की महत्ता, मानव जो प्रयत्न करता है उनका काफ़ी महत्व है, अपने उन मानव के एफर्ट्स का। शिक्षा बालक की सक्रियता पर निर्भर है, जगत का रूप मानव प्रत्ययों पर निर्भर है और हम स्वयं अपने भविष्य का निर्माण करने वाले हैं, हम स्वयं अपने भविष्य का निर्माण करते हैं। भविष्य में आस्था, जो प्रयोजनवादी हैं वह भविष्य में आस्था रखते हैं। प्रयोजनवाद मानव के उज्जवल भविष्य में आस्था रखता है। शिक्षा के क्षेत्र में सतत प्रयत्न करने से हम एक अधिक अनुकूलित और शक्तिशाली मानव पीढ़ी का निर्माण कर सकते हैं। अगर क्या है, कह रहा है शिक्षा के क्षेत्र में, क्या कह रहा है, शिक्षा के क्षेत्र में सतत प्रयत्न करने से, अगर हम शिक्षा के क्षेत्र में, शिक्षा के मामले में, पढ़ाई लिखाई में प्रयास करते हैं, एफर्ट्स लगाते हैं, जी जान लगाते हैं, तो श्योर है कि हम एक शक्तिशाली मानव बन करके उभर करके आएंगे, ठीक है। व्यवहारिक सफलताओं पर जोर है। शिक्षा के लक्ष्यों, पाठ्यक्रमों, विधियों आदि की एकमात्र कसौटी बालक की भावी जीवन में व्यवहारिक सफलता है। सिद्धांत वे ही सही हैं जो हमें सफलता की ओर ले जाते हैं, वे काहे के सिद्धांत जो हमें खाई में ढकेलते हैं, हमें जो आगे लेकर के जाएं, हमारे भविष्य का निर्माण करें, हमारे भविष्य को, आने वाले भावी समय को जो मजबूत बनाए, ब्राइट बनाए, चमकदार बनाए, वही हमारे लिए क्या है, सिद्धांत हमारे सही हैं। मानव, मानव व्यक्तित्व पर जोर है। प्रयोजनवादी विचारक शिक्षा की प्रक्रिया में मानव व्यक्तित्व की सबसे अधिक महत्वपूर्ण मानते हैं। उसका एकमात्र लक्ष्य बालक के व्यक्तित्व का सर्वांगीण विकास करना है, बालक के व्यक्तित्व का सर्वांगीण विकास करना है, ठीक है। सर्वांगीण शिक्षा, यहाँ पे हमारा शायद प्रयोजनवाद खत्म हो जाएगा। शिक्षा का लक्ष्य बालक का शैक्षिक, नैतिक, सौंदर्यात्मक, शारीरिक और धार्मिक तथा आध्यात्मिक सब प्रकार का विकास करना है। कुल मिलाकर के सर्वांगीण विकास करना है। किसका? शिक्षा का। शिक्षा हमारा क्या करती है? शिक्षा हमारा सर्वांगीण विकास करती है, यानी कि चारों तरफ का विकास करती है, चाहे वो शैक्षिक हो, नैतिक हो, सौंदर्यात्मक, शारीरिक और धार्मिक, आध्यात्मिक, सभी प्रकार का विकास कौन करती है? शिक्षा करती है, ठीक है।
आगे बढ़ते हैं। चलिए अब हमारा लास्ट बचा है यथार्थवाद। हमने तीन पढ़ लिए। मैंने जब आदर्शवाद पढ़ा था तो मैंने खत्म हुआ था तो मैंने बताया था, उसकी एक मेन लाइन बताई थी आपको, प्रकृतिवाद की एक मेन लाइन बताई थी आपको। अब मैं आपसे पूछता हूँ प्रयोजनवाद की आपने मेन लाइन क्या आपने निकाली है? ऑनलाइन तो हम लोग नहीं पढ़ रहे हैं, लेकिन सोचिए कि आपने क्या निकाला है। मैं बताता हूँ प्रयोजनवाद में आपने क्या निकाला होगा। प्रयोजनवाद में हम निकालेंगे यह ना आत्मा को मानता है ना परमात्मा को मानता है, यह जीवन के वास्तविक पक्ष पर अपना स्थान केंद्रित करता है, जो यह देखता है उसी को सत्य मानता है, बस इस, ठीक है। तीन आपने पढ़ लिए, आदर्शवाद, प्रकृतिवाद, प्रयोजनवाद। आदर्शवाद देखिए, आदर्शवाद कह रहा था कि आध्यात्मिक जगत ही श्रेष्ठ है। प्रकृतिवाद कह रहा था कि हमारे लिए अध्यात्म कुछ नहीं है। प्रकृतिवाद अध्यात्म को किसी भी प्रकार कोई महत्व नहीं दे रहा था। प्रकृतिवाद विज्ञान में आस्था रखता है। प्रयोजनवाद कहता है कि मैं ना आत्मा को मानता हूं ना परमात्मा को मानता हूं, जो मैं सामने देख रहा हूं वही मेरे लिए सत्य है। ठीक है, यानी कि प्रयोजनवाद जीवन के वास्तविक पक्ष पर अपना स्थान केंद्रित करता है, बल देता है। ठीक है, चलिए यथार्थवाद पढ़िए, इसकी एक लाइन पकड़ के रखना, लास्ट में चारों का अंतर बता दूंगा। क्लास हो गई हमारी थर्टी फाइव मिनट्स की। चलिए आगे बढ़ते हैं। यथार्थवाद, रियलाइज्म क्या है, रियलिज्म क्या है, सॉरी रियलिज्म पढ़ेंगे इसको। ये आपकी क्लास एट थी जब मैं करवा रहा था, अब अभी तो बहुत क्लासेस हो गई हैं। और अगर आप B.Ed फर्स्ट सेमेस्टर में हैं, किसी भी यूनिवर्सिटी से हो, सेमेस्टर में हो या ईयर में हो, आप हमारे साथ जुड़े रहिए और बहुत बेहतर बेस्ट कर पाएंगे आप। ठीक है, चलिए मैं कितनी देखिए, और जितने भी पीडीएफ्स होती हैं वो मैं अपने टेलीग्राम चैनल पर शेयर कर देता हूँ, लिंक उसका डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, आप वहाँ से जाकर के ये वाली पीडीएफ भी आपको मिल जाएगी, लेकिन अभी नहीं मिलेगी, कुछ दिनों बाद इसको शेयर करेंगे। ठीक है, कुछ समय बाद। चलिए प्यारे दोस्तों, अच्छा चलो पढ़ लेते हैं फिर बात करते हैं। यह दर्शन आदर्शवाद का विरोधी है, सीधी सी बात है, आदर्शवाद का विरोध कर रहा है, पहली लाइन लिखी है। ठीक है, मैं तो कहता हूँ यही लाइन आप लिख लो। ठीक है, इतनी यहाँ से, यहाँ से लेकर यहाँ तक लिख लेना। यह दर्शन आदर्शवाद का विरोधी है। कैसे भैया, आदर्शवाद का विरोधी कैसे है? क्योंकि आदर्शवाद आध्यात्मिक जगत को श्रेष्ठ मानता है और ये भौतिकवाद को आधारित मानता है, और जो है विरोधी है और भौतिकवाद पर आधारित है। इसलिए यथार्थवाद यह स्वीकार करता है कि हर एक वस्तु, प्रत्येक पदार्थ तथा प्रत्येक द्रव्य का अस्तित्व होता है। जो भी चीज़ है उसका कहीं ना कहीं कोई अस्तित्व तो है ही। हमारे हाथ में पेन है, इसका कोई ना कोई अस्तित्व तो है, चाहे वो हमारे ज्ञान अथवा विचार में हो या ना हो, अस्तित्व उसका है। यथार्थवाद कहता है ये बात।
यह आवश्यक नहीं है कि हमें संपूर्ण सत्ता की प्रत्येक वस्तु, पदार्थ अथवा प्रत्ययों का ज्ञान हो ही। ऐसा थोड़ा है कि हम ज्ञाता हैं, हम चाहें हम मरने को मर जाएंगे लेकिन हमें संसार का पूरा ज्ञान नहीं हो पाएगा। हम कभी भी अपने आप में परफेक्ट नहीं हो सकते। किसी भी सब्जेक्ट के मास्टर तो आप हो जाएंगे, मास्टरी आप किसी भी सब्जेक्ट में हासिल कर सकते हैं, लेकिन ज्ञाता नहीं बन पाएंगे। जिन वस्तुओं का हमें ज्ञान नहीं होता, अस्तित्व तो उनका भी होता है। यह विचारधारा वस्तु के अस्तित्व को ही यथार्थ मानती है। ठीक है, यथार्थवादी दर्शन के अनुसार इंद्रियों के द्वारा प्राप्त ज्ञान ही सत्य है। व्यक्ति जो कुछ देखता है अथवा अनुभव करता है वही सत्य है, ऐसा यथार्थवाद कहता है। यह जो विचारधारा है वह यह विचारधारा जगत को उसी रूप में स्वीकार करती है जिस रूप में दिखाई देता है या जिस रूप में उसका अनुभव होता है। ठीक है, चलिए प्यारे दोस्तों, अभी क्लास तो काफ़ी बची है। मैं आपको बता दूं एक बात कि मेरा एक और चैनल है एसपी सर ब्लॉग्स के नाम से। मैं ये टेलीग्राम पर भी चैनल शेयर करता रहता हूँ, लेकिन आप लोग यहाँ सपोर्ट नहीं कर रहे हो। हम आपके लिए इतनी मेहनत करते हैं लेकिन आप लोग सपोर्ट नहीं करते हो। ये हमारा चैनल है जहाँ हम अपने ब्लॉग्स शेयर करते रहते हैं, गांव से रिलेटेड चीज़ें दिखाते हैं या जो भी कुछ अपना थोड़ा बहुत रूटीन है वो हम शेयर करते रहते हैं। तो इसका भी लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, आप चाहें तो ब्लॉग्स अगर देखते हो तो आप हमें यहाँ फॉलो कर सकते हैं। अब हम पढ़ेंगे यथार्थवाद का अर्थ क्या है। पढ़ा, चलो देखिए, यथार्थवाद अंग्रेजी भाषा के रियलिज्म शब्द का रूपांतरण है। रियलिज्म दो शब्दों से मिलकर के बना है। कौन कौन से दो शब्द हैं भाई जिनसे मिलकर के बना है? ये है वो दो शब्द। रियलिज्म यानी कि रियल मतलब वास्तविक होता है, इज्म का मतलब विज्ञान होता है। इस प्रकार यथार्थवाद या रियलिज्म का शाब्दिक अर्थ हुआ वास्तविकता का विज्ञान। क्या हुआ? साइंस ऑफ रियलिटी यानी कि वास्तविकता का विज्ञान। ठीक है, रियलिज्म का अर्थ क्या हुआ? वास्तविकता का विज्ञान। बहुत मेहनत लगती है ऐसे नोट्स क्रिएट करने में, बनाने में। इसे लैटिन भाषा का रियलिज्म शब्द से उत्पन्न भी माना जाता है। रियलिज्म शब्द आर ई एस रेस शब्द से बना है, जिसका मतलब होता है वस्तु। जो रियलिज्म शब्द है हमारा वो आर ई एस यानी रेस शब्द से बना है, जिसका अर्थ क्या होता है? वस्तु। इस संदर्भ से रियलिज्म का अर्थ वस्तु संबंधी विचारधारा है, यानी कि यथार्थवाद का अर्थ है वस्तु संबंधी विचारधारा। इसी कारण यह वस्तु के अस्तित्व संबंधी विचारों को ही मानता है और प्रत्यक्ष जगत को सत्यता को स्वीकार करता है, यानी प्रत्यक्ष जो जगत है जो सामने दिख रहा है उसको ये स्वीकार करता है।
आगे बढ़ते हैं। स्वामी रामतीर्थ के अनुसार, स्वामी रामतीर्थ, यथार्थवाद का अर्थ वह विश्वास या सिद्धांत है जो जगत को वैसा ही स्वीकार करता है जैसा हमें दिखाई देता है। ठीक है, रॉस कहते हैं कि जो कुछ हम प्रत्यक्ष में अनुभव करते हैं, जो कुछ हमें सामने दिखाई दे रहा है, उनके पीछे तथा उनसे मिलता जुलता वस्तुओं का एक यथार्थ जगत होता है। यथार्थवाद की कुछ प्रमुख विशेषताएं हैं जिनको हम जानेंगे, यानी पारलौकिकता को अस्वीकार करना, यह इसकी पहली विशेषता है। यथार्थवाद इस प्रत्यक्ष भौतिक जगत को ही वास्तविक मानता है। इस प्रत्यक्ष यानी कि सामने दिखने वाले भौतिक जगत को ही क्या मानता है, वास्तविक मानता है। मुझे लगता है, मुझे थोड़ा थोड़ा याद आ रहा है कि ये लाइन में पहले बोल दिया था वास्तविक जगत वाली, मुझे लगा प्रयोजनवाद में तो नहीं बोल दिया था। जस्ट मोमेंट, एक सेकंड, मैं एक, एक चीज़ मैं चेक करता हूँ। मुझे ऐसा लग रहा है कि ये बात मैं पहले बोल चुका हूँ, सामने दिखने वाली प्रत्यक्ष चीज़। प्रयोजनवाद की बात कर रहा था। प्रयोजनवाद में देखिए, प्रयोजनवाद तो वास्तविकता पर आधारित है, ये जीवन के वास्तविक पक्ष पर अपना स्थान केंद्रित करता है, जो वास्तविक पक्ष है, जो वास्तविक चीज़ है, ये उसकी बात करता है। ठीक है, वास्तविक और सदैव निर्माण की अवस्था में रहता है ये। चलिए ठीक है, ठीक है, ठीक है, कोई बात नहीं। वो लाइन में पहले बाई मिस्टेक गलत बोल गया था कि अपना जो है ये जो सामने देखता है उसी पर विश्वास करता है, ये बात यथार्थवाद की है, सॉरी मिस्टेक हो गया, ये लाइन में डबल बोल गया। चलो कोई बात नहीं, लिखा हुआ लिखा नहीं है ऐसा, गलत लिखा नहीं, मैं बोल गया, बाई मिस्टेक बोल गया। ठीक है, चलिए दिमाग में आ गया यथार्थवाद। प्रयोजनवाद जो था वो कह रहा था कि ना आत्मा को मानता है ना परमात्मा को, जीवन के वास्तविक पक्ष पर बल देता है। ठीक है, लेकिन जो मैं बात बोल रहा था, सा, जो सामने देखता है उसी को सच मानता है, वो यथार्थवाद कहता है। ठीक है, चलिए कल्पना को अस्वीकार करना। देखिए अब बात हो आई, ये कल्पना को नहीं मानता है, ये सामने दिखने वाली भौतिक चीज को मानता है। यथार्थवादी कल्पना को कोई स्थान नहीं देते, बल्कि यह वास्तविक या भौतिक तथ्यों को ही स्वीकार करते हैं। ठीक है, जो रियलिटी है उसको मानते हैं। वस्तु जगत में नियमितता को स्वीकार करना। यथार्थवाद दर्शन के अनुसार अनुभव और ज्ञान के लिए नियमितता का होना बहुत आवश्यक है। प्रयोग पर बल देते हैं ये।
प्रयोग पर बल, यह विचारधारा निरीक्षण, अवलोकन तथा प्रयोग पर बल देती है। इसके अनुसार किसी अनुभव को तब तक स्वीकार नहीं किया जा सकता जब तक कि वह निरीक्षण और प्रयोग की कसौटी पर सिद्ध ना हो गया हो, खरा ना उतर गया हो। मानव के वर्तमान व्यवहारिक जीवन पर बल, देखिए जो यह दर्शन है यथार्थवाद, यह दर्शन आत्मा, परमात्मा, परलोक आदि के आध्यात्मिक बातों में कोई रुचि नहीं लेता। जो यथार्थवाद है यह भी अध्यात्म में कोई रुचि नहीं लेता है। यह मनुष्य को एक जैविक पदार्थ मानकर उसका लक्ष्य सुखी जीवन व्यतीत करना मानता है। मनुष्य का जीवन क्या है, मनुष्य का लक्ष्य क्या मानता है कि ये मनुष्य का लक्ष्य है सुखी जीवन व्यतीत करना। मनुष्य यह लक्ष्य तभी प्राप्त कर सकता है जब वह भौतिक जगत के अधिकतम वस्तुओं का ज्ञान प्राप्त करके जीवन में उनका संपूर्ण पूर्ण तरीके से उपयोग करे, तभी उसका जीवन सुखी हो सकता है। ओहो, क्लास एंड खत्म हो गई। प्यारे दोस्तों, आज की क्लास बस इतनी ही थी, ठीक है। बहुत मेहनत लगी है, आपसे रिक्वेस्ट है वीडियो को बिना लाइक किए बिना कमेंट किए मत जाइएगा। और हमारा ये दूसरा चैनल है, इस पर हमें फॉलो करना बिल्कुल ना भूलें। एक प्रकार से हमारी आपसे ये रिक्वेस्ट है, हम आपके लिए इतनी मेहनत करते हैं, आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन प्रेस कर लीजिए, अपने दोस्तों तक शेयर कीजिए, ठीक है, ताकि ये चैनल हमारा थोड़ा ग्रो कर जाए। आज की क्लास कैसी रही कमेंट करके जरूर बताइएगा। इसकी लिंक जो ये जो पीडीएफ है ये मैं टेलीग्राम चैनल पर शेयर कर दूंगा, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है, ठीक है। आप चाहें तो हमें इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर सकते हैं और अपने दोस्तों तक क्लास हमारी जरूर शेयर कीजिएगा। बहुत मेहनत, बहुत एफर्ट्स, बहुत प्रयास लगता है लिखने में, क्रिएट करने में, आप तक पहुंचाने में, ठीक है। I hope कि आपको क्लास पसंद आई होगी। अगर पसंद आती है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन प्रेस कर लीजिए ताकि आने वाले हर क्लास की नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। Thank you, मिलते हैं बहुत जल्दी नेक्स्ट क्लास में।